Hello friends, welcome back to my channel. तो इन केस अगर आपने अपनी फ़्लाइट की टिकट बुक करी थी और ज़ीरो कैंसिलेशन वाली टिकट बुक करी थी तो उस केस में आपको क्या ऑप्शंस मिलते हैं, आइए देखते हैं। मैंने Make My Trip से बुक किया था तो मैं Make My Trip में जाऊंगा। इन केस अगर आपने किसी और वेबसाइट से बुक करा तो आप वहाँ पे ओपन कीजिए एंड आपको चूज़ करना है माई ट्रिप्स, जहाँ पे आपको सारी ट्रिप्स का ऑप्शन दिखता है। जैसे यहाँ पे आप चले गए माई ट्रिप्स में और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएंगे कौन-कौन सी आपकी ट्रिप्स हैं, अपकमिंग ट्रिप्स हैं जो आने वाली हैं। मेरी एक ट्रिप है जो कि दिल्ली टू बेंगलुरु है सिक्स मई को, छः मई की मेरी ये फ़्लाइट है। इसको मैं कैंसिल करना चाहता हूँ और ये थी ज़ीरो cancellation की। तो आइए देखते हैं। राइट साइड में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा कैंसिल बुकिंग का। मैं जाऊँगा कैंसिल बुकिंग पे। ऐसा कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप दिख, आपको दिखाता है फ़्लाइट बुकिंग मेरी कंफर्म्ड है और ये जो फ़्लाइट है ये है सिक्स मई का। ओके, छः मई की मेरी फ़्लाइट है और यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख जाते हैं डाउनलोड ई टिकट का, एसएमएस का एंड यहीं पे हमें दिख जाता है कैंसिल फुल बुकिंग का। तो मैं कर दूंगा कैंसिल फुल बुकिंग, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो कैंसिल फुल बुकिंग पे जाऊँगा। ओके, सो मैंने इसको जूम कर दिया है आपके लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इन केस अगर मैं अपनी टिकट को कैंसिल करता हूँ, राइट, सो जो टोटल अमाउंट मैंने पे किया था वो था आठ हज़ार छः सौ बावन रुपये एंड जो मेरा डिडक्शन हो रहा है सात हज़ार एक सौ साठ रुपये का मेरा डिडक्ट हो रहा है एंड रिफ़ंड मुझे मिलेगा केवल चौदह सौ बयानवे रुपये। सो ऐसा क्यों? आप यहाँ पे देख सकते हैं एक नोट हमारे लिए यहाँ पे देते हैं Make My Trip वाले। मैं जल्दी पढ़ लेता हूँ इसको। You know, due to this ongoing uh, pandemic, uh, which is a force majeure event, we are unable to extend zero cancellation benefits on your existing booking. So जो zero cancellation benefits थे मुझे जो मिलना चाहिए था वो एक्सटेंड नहीं कर पाएंगे एयरलाइंस वाले, ऐसा ही यहाँ पे लिखते हैं क्योंकि जो सिचुएशन अभी हमारे देश में है उसके हिसाब से वो बेनिफिट्स से नहीं प्रोवाइड कर पा रहे। However, we encourage you to reschedule your uh, travel without any date change charges. So ये बो, आगे बोलते हैं कि इससे बेटर है कि आप अपने ट्रैवल को you know reschedule कर लें, डेट चेंज करने के लिए आपको कोई चार्जेस नहीं लिया जाएगा। And we have also waived off Make My Trip service charges, और जो Make My Trip के जो सर्विस चार्जेस लगते थे वो भी आपसे नहीं लिया जाएगा। If you still wish to cancel, cancellation uh, charges as levied by the airline will apply. We would be able to process refund only once uh, we receive the same from the airlines. So in case अगर आपको अभी भी कैंसिल करना तो आप प्लीज़ कैंसिल कर सकते हैं और cancellation चार्जेस जो हैं आपके you know सारे रिफ़ंड अमाउंट से कट जाएगा और जो रिफ़ंड होगा वो आपके अकाउंट में तभी प्रोसेस हो पाएगा जब एयरलाइन से कुछ कंफर्मेशन मिलेगा। ऐसा Make My Trip यहाँ पे लिख के देते हैं।
So friends, in case अगर आपको कैंसिल करना है तो आप आगे जाके यहाँ पे सिलेक्ट रिफंड मोड कीजिए एंड आगे आपको ऑप्शन देगा ये कैसे आपको रिफ़ंड लेना है। तो ऑल्दो मैं ऐसा कुछ अभी करने नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मुझे सोचने के लिए टाइम चाहिए कि मैं इसको रिशेड्यूल करूँ या कैंसिल करूँ। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी। Thanks for watching this video. मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स का, सबका। Thanks for watching again. धन्यवाद। जय हिंद।